और इधर अब उत्रक्षंड में ट्रेल में महिला कैदियों के लिए पोशन अभियान चलाया जाने वाला है राज महिला आयोग ये ट्रेल का दौरा करेगा सुद्धू वाला में इस दिद ट्रेल का दौरा किया जाएगा कारगार में पोशन वाटिका की स्थापना की जाएगी सभी जिलो में लगेंगी पोशन वाटिका तो अब ट्रेल में महिला कैदियों के लिए एक अच्छी पहल की जा रही है जहां राज महिला आयोग ट्रेल का दौरा करने वाला है पोशन अवियान की शिरुवात होने वाली है सुतोवाला में इसे ट्रेल का दौरा किया जुआएगा कारगार में पोशन वाटिका की स्थापना की जाएगी और सबी जिलो में आप इस पोशन वाटिका को लगाया जाने वाला अबशन वाटिका की जाएगा ऑबी तक जो राज्य महिला आयो हमें इसने सामानरे जो महिलाएं जो आठी चुप से कमजोर है या कामकाजी महिला है है एकल जीवन या आपन जो महिलाएं कर रही हैं, उनको पोशन के लिहाद से इस तरह के प्रयास किये थे, अब ये जो कारगार में बंडी हैं, खास तौर पे, जो कैदी के तौर पर सजाय आफ़ता महिलाएं हैं, जो कैद काट रही हैं, वो और जो बंडी हैं जिनके मामले भी अब राजनी देरादून की जो सुदोवाला में जेल है, आज राजनी मैला आयोग की तीन दौरा करेगी, वहाँ पर पोशन बाटिकाज ठापना करेगी और इसके साथ-साथ, जो उनके स्वास से संबंदित, खानपान से संबंदित, जो भी व्यवस्था है, उसका जाय जा ल जो भी व्यवस्था हैं, खानपान की जो भी व्यवस्था हैं, जैसे मिलेट्स हैं, मोटे अनाज हैं, उनको उनके खानपान में शामिल कराने का, पोशन बाटिका को ठापिश करने का, और साथ में योगा भ्यास कराने जैसे योगा स्मेरों का समय समय पर आयजन कराना, ये आयोग महिलाओं के लिहाद से ये जो शुरुआत करने जा रहा है ये अच्छी पहल है आने वाले समय में न सिर्फ देरादों के बल्कि अन्य जो जन्पदों के कारागार जो जेल है वहाँ पर भी पोशन बातिका इस्थाप्टा करने की बात की जा रही है बहुत अच्छी ब बात करें तो वहाँ पर खाना तो तिया जाता है लेकिन कई न कई पोशन में कमी हूच राती है और इसी को लेकर अब राज महिला आयो की और से बड़ा फैसला लिया गया है जहां जेल में महिला कैदियों के लिए हर जिले की भी बात की जा रही है लेकिन पहले सुद्दों खाले का दौरा जो है वो किया जोए का महिला आयो की और से और वहाँ पर पोशन वाटिका की सथापना की जाएगी तो अच्छी पहल की जाए है पोशन अभ्यान महिला आयो की और से चला जाना